सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन, ग्रह गोचर की स्थिति आपके आज के दिन पर क्या असर डालेगी, जानेंगे इस वीडियो में। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से। माना कि आप किसी का भाग्य नहीं बदल सकते, लेकिन अच्छी प्रेरणा देकर किसी का मार्गदर्शन तो कर सकती हैं। जीवन में कभी मौका मिले तो सारथी बनना, स्वार्थी नहीं। शिक्षक और सड़क दोनों एक जैसे होते हैं, खुद जहाँ है वहीं पर रहते हैं, मगर दूसरों को उनकी मंजिल तक पहुंचा ही देते हैं। नदी में गिरने से कभी भी किसी की मौत नहीं होती। मौत तो तब होती है जब उसे तैरना नहीं आता। ठीक उसी तरह परिस्थितियां कभी भी हमारे लिए समस्या नहीं बनती। समस्या तो तब बनती है जब हमें परिस्थितियों से निपटना नहीं आता। आज का पंचांग 10 मई 2019 वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि रात्रि नौ बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत सप्तमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। पुनर्वसु नामक नक्षत्र दोपहर दो बजकर बाईस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत पुष्य नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात अशुभ समय सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगी। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात शुभ समय दोपहर बारह बजकर तीस मिनट से एक बजे तक रहेगी। आज चंद्रमा मिथुन राशि पर सुबह आठ बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत कर्क राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य मेष राशि पर रहेंगे। तुला राशि 10 मई 2019 दिन शुक्रवार। इस समय पारिवारिक रिश्तों में प्यार के प्रबल संकेत हैं। आप भी खुद को परिजनों के बहुत नजदीक पाएंगे। आज आप उनके साथ समय बिताना चाहेंगे तो फिर देर किस बात की है, उनको ले आइए अपने साथ कहीं बाहर खाना खिलाने और फिल्म दिखाने। साथ बिताए इस पलों को आप ताउम्र याद करेंगी। आपको खुद पर बहुत यकीन है, लेकिन अति आत्मविश्वास और अधिकार जताने की प्रवृत्ति से बचें। दूसरों की दूसरों पर अपनी राय थोपने की आदत से अच्छा आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। केवल सही होना ही काफी नहीं है, आपको इसका ध्यान अभी रखना होगा कि आप दूसरों को नाराज ना करें। थोड़ा नरम रवैया अपनाएंगे तो काफी लंबी बातों को आज पूरा कर पाएंगे।
आज नौकरी और बिजनेस में माहौल अच्छा है। कामकाज में भी आपका मन लगेगा, आपका उत्साह बढ़ेगा। अचानक मन में बदलाव आ सकती हैं जो कि आपके लिए फायदेमंद रहेंगे। आप धार्मिक कामकाज में व्यस्त भी हो सकते हैं। दिन आपके लिए अच्छा है। आपको अचानक कुछ अच्छे मौके मिल सकते हैं, उनका फायदा उठाने के लिए तैयार रहें। दूसरों के साथ व्यवहार में आपको संयमित रहना होगा। तुला राशि वालों के लिए सावधानियां, आपको अपना मूडी स्वभाव नियंत्रण में रखना चाहिए। किसी से आक्रामक ढंग से बात ना करें। पारिवारिक कामकाज में भी आप बिजी रहेंगे, इस कारण आपके कुछ खास काम अधूरे रह सकते हैं। भाई और दोस्तों से भी अनबन हो सकती है। लव लाइफ की बात करें तो अच्छा, आपके लिए हर तरफ रोमांस ही रोमांस है। आपके पास कुछ खाली समय है जिसमें आप अपनी भावनाओं को अलग अंदाज में पेश कर सकती हैं। आपके लिए दिन अच्छा है। आपको पार्टनर से सरप्राइज भी मिल सकता है। करियर की बात करें तो अच्छा, आपके कार्यस्थल में गुस्से को काबू में रखें। कार्यस्थल में गुस्से को काबू में रखें। आपके लिए काम करने वालों के साथ आपकी छोटी-मोटी बहस हो सकती है, लेकिन आपको धैर्य से काम लेना होगा और सही प्रोफेशनल व्यवहार करना होगा। अगर आप शांति से काम ले तो समय के साथ ये झगड़े खुद ही निपट सकते हैं। सेहत की बात करें तो कुल मिलाकर आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु छोटी-मोटी बीमारी का आपको सामना करना पड़ सकता है। बस आराम करें और ऐसे लक्षण हटाने की कोशिश करें, क्योंकि ये लंबी परेशानी नहीं है, आपकी स्वास्थ्य परेशानी स्थायी है। इन सभी अस्थायी परेशानियों से खुद को परेशान ना रखें। तुला राशि वालों के लिए आज का टिप्स, आज आप दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर माता लक्ष्मी का अभिषेक करें।
जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।